नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके
बिहार के पूर्णिया से सांसद पप्पू यादव को जान से मारने की धमकी मिली है। कहा जा रहा है कि लॉरेंस गैंग की तरफ से धमकी दी गई है। कॉल यूएई के नंबर से आया है। पप्पू यादव ने कॉल की रिकॉर्डिंग डीजीपी को भेजी है। इस रिकॉर्डिंग में दावा है कि वह लगातार पप्पू यादव के कई ठिकानों की रैकी कर रहा है और उसे जान से मार डालेगा। कॉल करने वाले ने पप्पू यादव को सलमान खान मामले से अलग रहने की हिदायत भी दी है। धमकी देने वाले का दावा है कि लॉरेंस बिश्नोई जेल में एक लाख रुपए प्रति घंटा देकर जैमर बंद करवाकर पप्पू यादव से बात करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन पप्पू यादव फोन नहीं उठा रहा है। दरअसल पिछले गुरुवार को पप्पू यादव ने मुंबई में बाबा सिद्दीकी के बेटे जिशान सिद्दीकी से मुलाकात की थी। उन्होंने एक एक्टर सलमान खान से भी मिलने की इच्छा जताई थी, लेकिन पप्पू की सलमान से मुलाकात नहीं हो पाई थी। इससे पहले पप्पू यादव ने एक्स पर लॉरेंस गैंग को दो कौड़ी का गुंडा बताया था। तेरह अक्टूबर को पप्पू यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर लॉरेंस बिश्नोई गैंग को दो कौड़ी का गुंडा बताते हुए धमकी दी थी। उन्होंने कहा था, कानून अनुमति दे तो 24 घंटे में इस लॉरेंस बिश्नोई जैसे दो टके के अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। पप्पू यादव ने अपनी पोस्ट में देश को लेकर विवादित शब्दों का भी इस्तेमाल किया था। उन्होंने एक्स पर लिखा था, यह देश है या हिजड़ों की फौज, एक अपराधी जेल में बैठे चुनौती देकर लोगों को मार रहा है। सब मूक दर्शक बने हैं, कभी मूसेवाला, कभी करनी सेना के मुखिया, अब एक उद्योगपति राजनेता को मरवा डाला। कानून अनुमति दे तो 24 घंटे में इस लॉरेंस बिश्नोई जैसे दो टके के अपराधी के पूरे नेटवर्क को खत्म कर दूंगा। मुंबई में बाबा सिद्दीकी के बेटे से मुलाकात के बाद सांसद पप्पू यादव ने सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट किया, मुंबई से लौट रहा हूं। शहर से दूर शूटिंग में व्यस्त होने के कारण फिल्म अभिनेता सलमान खान से मुलाकात नहीं हो पाई। उन्हें भी आश्वस्त करना चाहता था। उनसे फोन पर लंबी बात हुई। वह निडर निर्भीक हैं। अपना काम और इंसानियत को पहली प्राथमिकता बताया। हर परिस्थिति में मैं उनके साथ हूँ।
इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।